अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to Farhanasfeast. तो आज हम बनाएंगे रमज़ान स्पेशल hyderabadihaleem की रेसिपी, जो सबके घरों में एक मस्ट रेसिपी है रमज़ान की। ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल और आसान से बनने वाली है क्योंकि ये वन पॉट रेसिपी है haleem की। कोई भी इसको आसानी से बना सकते हैं बिना किसी झंझट के। तो चलो शुरू करते हैं रेसिपी को। और सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ऐसे मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले haleem की रेसिपी के लिए हमें दालों को भिगो के रखना है। यहाँ पे मैं एक कप ब्रोकन व्हीट ली हूँ, दलिया जिसको कहते हैं। और दालों में ये देखिए, तुअर की दाल, मसूर की दाल, माश की दाल, मूंग की दाल और चने की दाल, ये सब वन वन टेबल स्पून लेना है। और ये बासमती चावल है, इसको दो टेबल स्पून लेना है। इन सारे चीज़ों को दो से तीन बार धोकर हमें पानी में भिगो के रखना है। दो से तीन घंटों तक इसको कम से कम भिगो के रखना है। अब नेक्स्ट हमें चार मीडियम साइज़ के प्याज चॉप करके फ्राई कर लेना है। इस तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करके निकाल के साइड में रख लेना है। उसी तरीके से थोड़े से काजू भी फ्राई करके साइड में रख लें। अब एक प्रेशर कुकर में हम लेंगे आधा कप तेल और आधा कप घी। तेल हल्का सा गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे स्पाइसेस, जिसमें जाएंगे आधा टीस्पून काली मिर्च, दो दालचीनी के टुकड़े, चार लौंग, आधा टीस्पून कबाब चीनी, ये मेन इंग्रेडिएंट है haleem में, और एक टीस्पून शाहजीरा। कबाब चीनी से बहुत अच्छा फ्लेवर आता haleem में, तो ज़रूर ऐड करें। इन सारे चीज़ों को दो मिनट के लिए सौटे करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे दो चॉप किए हुए प्याज। प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी अच्छे से भून लेना है तीन से चार मिनट तक, इसका रॉ स्मेल जाने तक। इसके बाद हमें ऐड करना है इसमें मटन। ये देखिए, मैं हड्डी वाला गोश्त ली हूँ। हड्डियों को डालने से अच्छा सा फ्लेवर आता haleem में, तो आप भी ज़रूर हड्डी वाला गोश्त ही डालिए। गोश्त को भी अच्छे से पाँच मिनट तक हमें भूनना होगा। भुनने के बाद इसमें हम डालेंगे मसाले, जिसमें जाएंगे दो टीस्पून नमक, आधा टीस्पून हल्दी, डेढ़ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून गरम मसाला। इन सारे चीज़ों को अच्छे से भून लेना है हमें। मसालों को अच्छे से भूनने के बाद ये देखिए, इस तरीके से इसके ऊपर का ऑयल हम निकाल के सेपरेट करके रख लेंगे एक बाउल में, ताकि हम बाद में यूज़ करें गार्निशिंग के टाइम पे। इससे बहुत अच्छा लुक आता haleem का। तो इसको साइड में रख देंगे हम। और अब इसमें ऐड कर दें एक मुट्ठी भर के पुदीना और धनिया के पत्ते और तीन से चार हरी मिर्च। इसको भी मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे दालें जो भिगो के रखे थे हम। दालों को कम से कम दो से तीन घंटों तक भिगोना है। मैं दो घंटों तक भिगो के रखी थी। अगर आपके पास टाइम हो तो आप तीन घंटों तक भी भिगा के रख सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। मैं यहाँ पे एक लीटर पानी ऐड कर रही हूँ। आप चाहो तो इससे थोड़ा ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं।
अब इसका लिड क्लोज़ कर दें और दो विजिल आने तक हाई फ्लेम पर रखें। इसके बाद फ्लेम को लो कर दें और 20 से 25 मिनट तक इसको पका लें। ये देखिए 25 मिनट हो गए हैं, दालें हमारी कितने अच्छे तरीके से गल गई हैं। अब हम इसमें से गोश्त को अलग कर लेंगे जो हड्डी वाले पीस है, और इसमें से हड्डियों को अलग कर लेना है हमें। तो ये देखिए इस तरीके से हड्डियों को अलग करके गोश्त को इसी में डाल के हमें अच्छे से मैश कर लेना होगा। कम से कम 10 से 15 मिनट हमें इसको अच्छे से घोटना होगा एक दाल घोटने की मदद से या मैशर की मदद से, तभी इसका परफेक्ट सा टेक्सचर आएगा haleem का। तो इस तरीके से घोटने के बाद हम ऐड करेंगे आधा कप दही। दही को ऐड करते वक्त फ्लेम को ऑफ़ कर दें और फिर दही को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद फिर से फ्लेम को ऑन कर दें और बाकी के मसालों को भी ऐड कर दें, जिसमें जाएंगे एक टीस्पून इलायची पाउडर, एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर और आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़े से धनिया और पुदीने के पत्ते भी डाल दें। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें तीन से चार टेबलस्पून घी भी डाल दें। इसी के साथ आधा कप दूध भी डाल दें। इससे बहुत अच्छा क्रीमी सा टेक्सचर आएगा haleem में। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेने के बाद घोटते हुए मिक्स करिए, याद रखिए घोटते हुए ही मिक्स करिए। अब इसमें डाल दें एक मुट्ठी भर के तली हुई प्याज जो हमने स्टार्टिंग में फ्राई करके रखे थे। एट लास्ट इसमें जाएगा एक लेमन का जूस। अब फ्लेम को ऑफ कर दें, हमारा haleem बनकर तैयार है। ये देखिए कितना परफेक्ट सा इसका टेक्सचर आया है। तो अब मैं इसको सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए ये ठंडा होने के बाद थोड़ा और थिक हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से एक सर्विंग डिश में निकालने के बाद इसके ऊपर गार्निश कर लें पुदीना और धनिया के पत्तों के साथ, फ्राइड अनियंस काजू के साथ गार्निश कर लें। अब इसके ऊपर से हम जो तरी निकाल के रखे थे उसको डाल देंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा लुक आया है माशाल्लाह haleem का। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनता है ये रेसिपी, आप लोग ज़रूर ट्राई करें इस रमज़ान में। और एट लास्ट हम इसमें ऐड कर देंगे नींबू का जूस। इसके ऊपर से नींबू का रस निचोड़ के सर्व करें। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है और आसानी से बन जाती है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई करें और अपने घर वालों को खुश कर दें। तो ये देखिए इस तरीके से खाते वक्त भी नींबू को निचोड़ के एंजॉय करें। और I am sure कि आप लोगों को मेरी ये वाली रेसिपी पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ऐसे मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दुआ में ज़रूर याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।